प्रश्नोत्तर के चौदहवें भाग को प्रारंभ करते हैं। एक साधक ने महर्षि रमण से पूछा कि महर्षि, समय क्या है? तब महर्षि ने कहा, समय एक विचार मात्र है, अस्तित्व केवल सत्य का है। जो कुछ भी संकल्प आप करते हैं कि वह है, वह वैसा ही दिखता है। यदि आप इसे समय कहें तो यह समय है, यदि आप इसे अस्तित्व कहें तो यह अस्तित्व है। और इसी प्रकार इसे समय मानकर आप दिन तथा रात में विभाजित कर लेते हैं तथा मास, वर्ष, घंटे एवं मिनट आदि में भी। ज्ञान मार्ग का समय से कोई संबंध नहीं, किंतु प्रारंभ में साधक के लिए इस प्रकार के कुछ अनुशासन एवं नियम आदि सहायक हो सकते हैं। महर्षि, फिर ज्ञान मार्ग क्या है? मन की एकाग्रता ज्ञान मार्ग तथा योग दोनों साधनों में समान रूप से आवश्यक है। योग का लक्ष्य जीव का ब्रह्म से एकीकरण है। यह सत्य कोई नवीन वस्तु नहीं हो सकती, यह तो अभी भी विद्यमान होनी चाहिए और यह है भी। इसलिए ज्ञान मार्ग यह शोध करता है कि हमारा सत्य से वियोग क्यों हुआ। वियोग केवल सत्य से ही हुआ है। तो महर्षि, माया क्या है? इससे पहले यह ढूंढो कि माया किसको है, उसे खोज लो तो माया का लोप हो जाएगा। प्रायः लोग माया के संबंध में जिज्ञासा करते हैं, किंतु माया किसको प्रभावित कर रही है इसकी परीक्षा नहीं करते। यह मूर्खता है। माया बाहर है तथा अज्ञात है, किंतु जिज्ञासा करने वाला ज्ञात है तथा अंदर है। जो दूर है तथा अज्ञात है, उसकी अपेक्षा जो अति समीप है तथा अंदर है, उसकी खोज करो। महर्षि, क्या सांसारिक कार्य आत्म साक्षात्कार में बाधक हैं? नहीं। ज्ञानी की दृष्टि में केवल आत्मा ही एकमात्र सत्य है। कर्म तो आभास मात्र हैं, वे आत्मा को प्रभावित नहीं करते। ज्ञानी कार्य करते हुए भी स्वयं को कर्ता नहीं मानता, उसके कार्य भी अपने आप होने जैसे होते हैं तथा वह पूर्णतया निर्लेप रहकर उन कार्यों का केवल साक्षी मात्र रहता है।
इस प्रकार के कार्य का कोई लक्ष्य नहीं होता। ज्ञान मार्ग का साधक कार्यरत रहता हुआ भी साधना कर सकता है। प्रारंभिक अवस्था में साधक को कुछ कठिनाई हो सकती है, किंतु कुछ अभ्यास के बाद शीघ्र ही इसका प्रभाव होगा। फिर कर्मों से उसके ध्यान में कोई बाधा नहीं होगी। महर्षि, अभ्यास क्या है? मैं की निरंतर खोज, जो अहम भाव का मूल स्रोत है। यह खोज करो कि मैं कौन हूँ। शुद्ध मैं ही सत्य है, वही परब्रह्म सच्चिदानंद है। उसको भूलने से ही सारे कष्ट एवं क्लेशों का जन्म होता है। जब ये बात दृढ़ हो जाएगी तो व्यक्ति दुखों से छुटकारा पालेगा। महर्षि, क्या आत्म साक्षात्कार के लिए ब्रह्मचर्य आवश्यक नहीं? ब्रह्म में रहना ही ब्रह्मचर्य है। सामान्य धारणा में जिसे ब्रह्मचर्य समझा जाता है, उससे इसका कोई संबंध नहीं। वास्तविक ब्रह्मचारी अर्थात ब्रह्म में स्थित रहने वाला तो ब्रह्म में ही सर्वानंद की प्राप्ति कर लेता है। वह ब्रह्म आत्मा से भिन्न नहीं है। फिर आनंद के अन्य स्रोतों की खोज क्यों करते हो? वास्तव में आत्मा से बाहर होना ही सारे क्लेशों का मूल है। महर्षि, क्या ब्रह्मचर्य पालन योग के लिए आवश्यक है? यह सही है। साक्षात्कार के अनेक साधनों में ब्रह्मचर्य भी एक साधन है। महर्षि, फिर क्या यह अत्यंत आवश्यक नहीं? क्या विवाहित पुरुष आत्म साक्षात्कार कर सकता है? निश्चय पूर्वक यह तो मन की योग्यता का विषय है। विवाहित हो अथवा अविवाहित, मनुष्य आत्म साक्षात्कार कर सकता है, क्योंकि आत्मा यही है, अभी है। यदि ऐसा नहीं होता तथा इसकी उपलब्धि कभी आगे होती एवं यह कोई नवीन वस्तु होती जिसे प्राप्त करना होता, तो ऐसा प्रयास वृथा ही होता, क्योंकि जो स्वाभाविक नहीं है वह स्थायी भी नहीं हो सकता। पर मैं यह कहता हूँ, आत्मा यहाँ है, अभी है तथा केवल उसी की सत्ता है। महर्षि, ईश्वर सब में व्यापक है, अतः किसी को किसी जीव का जीवन नहीं लेना चाहिए। क्या हत्यारे का जीवन लेने का समाज का अधिकार उचित है? क्या राज्य भी ऐसा कर सकता है?
हत्यारे को हत्या करने के लिए किसने प्रेरित किया? वही शक्ति उसे दंड देती है। समाज या राज्य तो उस शक्ति के हाथ में यंत्र मात्र है। तुम एक व्यक्ति के प्राण लेने की बात करते हो। युद्धों में असंख्य प्राणियों के जीवन जाते हैं, उसको क्या कहोगे? ऐसा ही है महर्षि, जीवन की हानि तो किसी भी प्रकार हो अनुचित ही है। क्या युद्ध उचित है महर्षि? आत्मज्ञानी पुरुष के लिए जो सदैव आत्मा में ही स्थित है, इस लोक में अथवा तीनों लोकों में एक जीव की अथवा अनेक जीवों की अथवा सब जीवों की हानि से कोई अंतर नहीं पड़ता। यदि वह सबको नष्ट कर दे तो भी ऐसी शुद्ध आत्मा को कोई पाप स्पर्श नहीं कर सकता। गीता के अठारहवें अध्याय का सत्रहवां श्लोक है, यस्य नाहंकृतो भावो बुद्धिर्यस्य न लिप्यते हत्वापि सैमान लोकान न हंति न निबध्यते। जो अहम के भाव से सर्वथा शून्य है, जिसकी बुद्धि संसार में लिपायमान नहीं है, यदि वह सब लोकों का भी संहार कर दे तो भी वह किसी को नहीं मारता और न ही वह अपने कर्मों के फल से ही बंधता है। महर्षि, क्या व्यक्ति के कर्म उसके बाद के जन्मों पर प्रभाव नहीं डालते? क्या तुम अभी जन्मे हो? तुम दूसरे जन्मों की चिंता क्यों करते हो? यथार्थ में न जन्म है न मृत्यु है। जो जन्मा हो उसे मृत्यु तथा शांति देने वाले साधनों पर विचार करने दो। महर्षि, आपको आत्म साक्षात्कार में कितना समय लगा? यह प्रश्न इसलिए पूछा गया है कि नाम एवं रूप की प्रतीति हो रही है। यह प्रतीति अहम के स्थूल शरीर से तादात्म्य कर लेने से उत्पन्न हुई है। यदि अहम स्वयं को सूक्ष्म मन से मिला देता है, जैसे कि स्वप्न अवस्था में तो प्रतीति भी सूक्ष्म हो जाती है, परंतु नींद में कोई प्रतीति नहीं होती। क्या उस समय भी अहम का अस्तित्व नहीं रहता? यदि नहीं रहता तो सुषुप्ति की स्मृति भी नहीं रहती। जो सोया था वह कौन था? अपनी सुषुप्ति में तुम नहीं कह रहे थे कि तुम सो रहे थे, यह तो तुम अब जागने पर कह रहे हो। इससे सिद्ध हुआ कि अहम का भाव जागृत स्वप्न व सुषुप्ति में यथावत रहता है। इन अवस्थाओं की तह में जो आत्मा है उसे जान लो, वही सत्य इन सब अवस्थाओं की तह में होता है।
उस अवस्था में केवल अस्तित्व अथवा सत्ता है, वहां तू, मैं या वह नहीं है, न वर्तमान है, न भूत है, न भविष्य है। वह देश अथवा काल से परे है तथा अनिर्वचनीय है, वह तो सदैव है। जिस प्रकार केले का वृक्ष फल देकर समाप्त होने से पहले मूल की शाखाएं बढ़ाता है एवं अन्यत्र रोपे जाने पर ये शाखाएं पुनः फलवती होकर यही कार्य पुनः करती हैं, इसी प्रकार प्रारंभिक युग के एवं अत्यंत प्राचीन समय के गुरु जिन्होंने अपने ऋषि शिष्यों के संदेह मौन से निवारण किए थे, ऐसी शाखाएं छोड़ गए हैं जो निरंतर बढ़ रही हैं। गुरु उसी दक्षिणामूर्ति की शाखा है। यह प्रश्न ही नहीं उठता जबकि आत्मा का साक्षात्कार हो चुका है। महर्षि, क्या आपको निर्विकल्प समाधि है? यदि नेत्र बंद हों तो निर्विकल्प है, यदि नेत्र खुले हों तो वह सविकल्प हो जाती है। सर्वथा विद्यमान स्वाभाविक अवस्था सहज समाधि की है। महर्षि, क्या काशी में देह त्याग से कुछ लाभ होता है? हाँ, इसका अर्थ तो वास्तविक काशी तथा वास्तविक देह त्याग का अर्थ जानने से ही स्पष्ट होगा। आपका भाव यह है कि ये सब आत्मा में है। हाँ, ये सब। महर्षि, शरीर में छह केंद्र हैं तथा उनके अनुरूप जगत में उतने ही केंद्र हैं। हाँ, जो जगत में है वह देह में है तथा जो देह में है वह जगत में भी है। महर्षि, क्या ज्ञानी के लिए एकांत आवश्यक है? मनुष्य एकांत में है सदा, और एकांत मनुष्य के मन में है। संसार से घिरा हुआ होकर भी यदि व्यक्ति मानसिक शांति बनाए रखने में समर्थ है, ऐसा व्यक्ति एकांत में है। दूसरा व्यक्ति वन में रहकर भी मन को वश में करने में असमर्थ हो सकता है, उसे एकांत में रहने वाला नहीं कहा जा सकता। एकांत तो मन का कार्य है। वासना में लिप्त रहने वाला व्यक्ति चाहे वह कहीं भी रहे, एकांत प्राप्त नहीं कर सकता। वासनाओं से निर्लेप व्यक्ति सर्वदा एकांत में है। महर्षि, क्या फिर कर्म करते हुए भी व्यक्ति वासनाओं से मुक्त होने से एकांत सेवन ही करता है? क्या ऐसा है? हाँ, फल की इच्छा से किया कर्म बंधन है, जबकि निष्काम कर्म कर्ता पर कोई प्रभाव नहीं डालता। कर्मरत रहता हुआ भी वह एकांत में है।
महर्षि, लोग ऐसा कहते हैं कि तिब्बत में अनेक संत हैं जो एकांत में रहते हुए भी जगत का भारी उपकार कर रहे हैं। ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा हो सकता है। आत्म साक्षात्कार मानवता की सबसे बड़ी सहायता है। इसी कारण वन में रहते हुए भी संत सहायक हैं। किंतु यह नहीं भूलना चाहिए कि एकांत केवल जंगलों में ही है। एकांत तो नगरों में और सांसारिक कार्यों से घिरे हुए होने पर भी संभव है। महर्षि, क्या यह आवश्यक नहीं कि संत लोगों से मिलें और उनकी सहायता करें? केवल आत्मा ही सत्य है, संसार तथा अन्य वस्तुएं नहीं। आत्मज्ञानी पुरुष जगत को अपने से भिन्न नहीं देखते, फिर सहायता करने के लिए कोई दूसरा नहीं होता है वहां। महर्षि, तात्पर्य यह हुआ कि संत का आत्म साक्षात्कार मानवता के उत्थान में सहायक है, चाहे वह मानवता को इसका भान हो या ना हो। क्या ऐसा है? हाँ, उपकार का भान नहीं होता, पर फिर भी वह है। एक संत पूरी मानवता का कल्याण करता है, पर मानवता को इसका भान नहीं होता। महर्षि, यदि वह अन्य व्यक्तियों से मिले तो क्या ठीक नहीं होगा? मिलने को कोई दूसरा है ही नहीं, केवल आत्मा है और वही एकमात्र सत्य है। महर्षि, यदि सौ आत्मज्ञानी पुरुष हों तो क्या जगत का अधिक कल्याण नहीं होगा? जब तुम आत्मा कहते हो तो असीम का जिक्र करते हो, पर जब तुम पुरुष कहते हो तो अर्थ को सीमित कर देते हो। केवल एक अनंत आत्मा है और कोई भी नहीं। महर्षि, आपका संसार की माया के सिद्धांत के बारे में क्या मत है? माया क्या है? वह केवल सत्य ही तो है। महर्षि, क्या माया भ्रम नहीं है? माया सत्य के ऐश्वर्य को प्रकट करता है, अतः वास्तव में माया भी केवल सत्य ही है। महर्षि, मन को जगत से किस प्रकार हटाएं? यह देखो, क्या संसार है? मेरा आशय है, क्या आत्मा से परे संसार है? क्या जगत कहता है कि वह है?
यह तो तुम हो जो कहते हो कि संसार है। उस आत्मा को मालूम करो जो यह कहता है, फिर जगत को हटाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर तुम केवल आत्मा में ही ठहर जाओगे। आत्मा ही तुम्हारा अंतिम लक्ष्य है। वहां पहुंचकर तुम्हारे मन के सारे संशय, सारी चिंताएं मिट जाएंगी। केवल तुम रहोगे आनंद में।